Hello everyone, आज हम Class 6 का Mathematics स्टार्ट करेंगे Mathematics में हम Chapter 3 के बारे में डिस्कस करेंगे Chapter 3 Playing with Numbers के बारे में है Playing with Numbers के बारे में हम क्या-क्या पढ़ेंगे ये सब हम Class 6 के Mathematics में जानेंगे Playing with Numbers में हम SCF, LCM, Divisibility by Rules और Factorization, Factors, Multiples इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे आई ये स्टार्ट करते हम Class 6 का Mathematics देखे चेप्टर 3 Playing with Numbers आज हम Exercise 3.5 के Next Question करेंगे लास्ट वीडियो में हमने लास्ट वीडियो में हमने Exercise 3.5 के Question No. 1, 2, 3 and 4 को Solve गया था आज हम और से Next Question Solve करेंगे जिसमें हम SCF के Question Solve करेंगे SCF से Little Statement Based Question Solve करेंगे तो आई ये स्टार्ट करते हम Exercise 3.5 के Next Question देखे Question No. 5 देखे Question No. 5 में क्या दिया हुआ है? Find the Greatest Number which divides 228, 305 and 382 Leaving Remainders 3, 5 and 7 respectively देखे, Greatest Number दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे? SCF निकालेंगे लेकिन Remainders भी दिया हुआ है तो हम पहले जो digit due use में से Remainders को माइनस कर देंगे 228 में से हम Remainders को माइनस करेंगे Remainders पहले 3 दिया हुआ है फिर 305 में 5 Remainders बचे रहा है और 382 को डिवाइड करें तो 7 Remainders बचे रहा है तो देखे, आप इनमें माइनस कर देंगे 8 में 3 गए 5 यहां बचा 225 305 में से 5 माइनस करेंगे तो 300 बचेगा और 382 में से 7 को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्याएगा 375 अब इन तीनों को हम क्या निकालतेंगे SCF देखे, कैसे निकालते हैं इसका SCF देखे, हमने रिमेंडर को माइनस किया तो क्या आया 225 और 300 और 375 अब इनका क्या ले लेंगे हम SCF, देखे, 225 को 300 से डिवाइड करेंगे 225 बन जा 225 अब देखे, इस 300 में से 225 को माइनस करेंगे, तो क्या आएगा 75, 75 रिजा कितने होते हैं 225, तो 0 रिमेंडर बच गया तो हमारा SCF क्या आगा 75, इन दोनों का SCF क्या है 75, अब क्या करेंगे जो इन दोनों का SCF आया इन दोनों डिजिट्स का, अब 75 और 375 का SCF निकालेंगे 75 को हम 375 से डिवाइड करेंगे 75 रिमेंडर क्या बच गया, 0 अब देखे, डिमेंडर 0 बच जने के बाद जो डिवाइजर होता है, वो क्या होता है SCF, तो SCF क्या आगया है 75, तो गरेटेस नमबर क्या है 75, नेक्स क्यूशन देखे, क्यूशन नमबर 6 क्यूशन नमबर 6 में देखे, find the greatest नमबर which divides 245 and 1029, लिविंग ए रिमेंडर 5 इन इच केस, देखे greatest नमबर दिया हुआ है तो greatest नमबर के लिए हम कहान करेंगे SCF, रिमेंडर भी दिया हुआ है, कि 5 बसका है इन दोनों को डिवाइड करने में कोई greatest नमबर बताए, जो दोनों को डिवाइड करने पर रिमेंडर 5 बचे, तो देखे हम क्या करेंगे पहले रिमेंडर को माइनस कर देंगे दोनों डिजिट में से 5, 5, माइनस कर देंगे 245 में से 5 माइनस करेंगे तो अंसर क्याएगा 240 1029 में से 5 को माइनस करेंगे तो क्याएगा 1024 अब देखी इन दोनों का मैं कहाने काल देंगे 244 और 1024 का ऐसी अब देखी कैसे केर्श नमबर 6 में देखी Find the greatest number which divides 245 and 1029 Living remainder 5 in each case greatest number निकालना है तो greatest number निकालने के लिए हम एसीट निकालेंगे और remainder दिया हुए तो हम remainder को minus कर देगे 245 में 5 को minus किया तो क्या है 240 1029 में 5 को minus किया है तो क्या है 1024 अब 240 को हम 1024 से डिवाइड करेंगे एस्तिर निकालने के लिए तो 244 जा क्या होते हैं 960 तो ब्रिमेंदर क्या बचा 64 अब 64 तो डिवाइजर बन जाएगो 240 डिविडेंड तो 64 थृज़ा 192 अब भी इसको माइनस किया तो क्या है 48 48 डिवाइजर और 64 डिविडेंट अब इसको डिवाइड करेंगे तो 48 बंजा 48 अब 64 में से 48 को माइनस करेंगे तो 16 आएगा 48 क्या बन जाएगा 16 दीज़ा 48 तो देखिए remainder क्या बचा रहा हमारा 0 तो देखिए remainder 0 बचा तो हमारा SCF क्या है अब उसका diviser क्या है 16 तो हमारा SCF क्या होगा 16 तो हमारा answer क्या है 16 next question देखिए next question देखिए question number 7 3 pieces of timber 54 meter 36 meter and 24 meter long have to be dive into planks of the same length what is the greatest possible length of each plank देखिए 3 pieces of timber है जिनकी length क्या है 54 meter 36 meter और 24 meter देखिए उनकों सेम लेंथ में डिवाइड क्या गया है तो what is the greatest possible length of each plank देखिए greatest possible length of each plank पुछा है तो greatest के लिए हम क्या निकालेंगे SCF तो तीनों का हम क्या निकालेंगे SCF देखिए कैसे निकालते हम इसका SCF देखिए कैसे निकालते हम इसका देखिए question number 7 में length of 3 pieces of timber क्या दिया हुआ है 54 meter, 36 meter और 24 meter तो greatest possible length of each plank यानि हमें greatest length निकाल लेंगे जो इस plank की हो सकती है तो देखिए हम कैसे निकालेंगे 24, 36 और 54 या का ले लेंगे SCF देखिए 24 को 36 से डिवाइड करेंगे 24 बन जा 24 अब remainder का पचा हमारा 12 अब 12 को divisor बना देगे और 24 को बना देगे 12, 2, 24 अब देखिए remainder का पचा 0 तो अब 24, 36 का SCF का 12 अब 12 और 54 का SCF लेंगे 12 और 54 को डिवाइड करेंगे 12 और 54 में से 48 गई तो 6 6 को 12 से डिवाइड करेंगे 6, 2, 2, 12 remainder के बचा 0 अब देखिए जो remainder 0 बचा उसका divisor का 6 तो हमारा SCF क्या है 6 तो देखिए greatest possible length of each plank की क्या होगी 6 meter ये था हमारा question number 7 next question देखिए next question देखिए question number 8 determine the length of the longest step which can be used to measure exactly the length 6 meter 58 cm, 9 meter 40 cm and 11 meter 28 cm देखिए length of longest step निकाल ली है जिसके use करने के लिए exactly length क्या होगी 6 meter 58 cm यानि कि हम इसे cm में change कर लेते हैं cm में change करेंगे 1 meter में 100 cm 6 meter में 600 और 58 एड़ करेंगे तो 658 तो 658 cm इदर 9 meter 40 cm और 940 cm और 11 meter 28 cm को change करेंगे 1128 cm अब 3 निकाल देगे हैं ऐसी है फिर के आ जाएगे यह मारी length of longest tape यह मारी length of longest tape देखें कैसे निकालते हैं क्योशन नमबर 8 में देखिए length of tape दिए है 6 meter 58 cm 9 meter 40 cm 11 meter 28 cm तो देखें 658 cm और 940 cm 1128 cm यानि हमने cm में convert कर दिया तो 658 को 940 से डिवाइड करेंगे तो 658 बन जाए 658 अब देखें 940 में से 658 को माइनस करेंगे 282 अब 658 क्या बन गए dividend 282 तो जा 564 हमारा length of capture 94 अब देखें 94 को 282 से डिवाइड करेंगे तो 94 3,282 रिमेंटर क्या बचा 0 तो देखें 0 रिमेंटर बचने के बाद उसका डिवाइजर क्या हमारा HCF इन दोनों के क्या है HCF 94 अब 94 11 and 28 को डिवाइड करेंगे 94 बन जा 94 अब देखें 94 को माइनस करेंगे तो 18 बचेगा अब 8 उतारेंगे तो देखें 94 टूजा 188 तो अब देखें 0 तो इसका डिवाइजर क्या है हमारा HCF तो HCF क्या हमारा 94 देखें 94 देखें धुक्ति नम्पर नबर 9 डिखिए यह रूम मैजर्स 4.8 मेटर & 5.04 मेटर जारेंगे 5.04 मेटर 5.04 मेटर 5.04 मेटर 5.08 मेटर 5.04 मेटर अजयूस साइज नम्ममें युष इसको यूज़ करके विदाउट कटिंग एनी टाइब लगा सकते हैं तो देखे 4.8 मीटर दिया हुआ है तो मीटर के हम पहले cm बना लें जिसे इजी तरीक से हम ऐसी है निकाल सकते हैं देखे 4.8 मीटर दिया हुआ है तो इसको 4.8 मीटर को cm में चेंज करें तो कहाएगा 480 cm और 5.04 मीटर को चेंज करें तो 504 cm तो इन दोनों को आप क्यान काल देगें ऐसी है यह था हमारा अब देखे क्ष्व नमबर 9 में हम कर इंग कैसे देखे क्येशन नमबर 9 देखे ए रूम मेजर्स इसको 4.8 मेटर और 5.04 मेटर दिया हुआ हम ने इसको cm में चेंज करें 480 cm और 504 cm 480 cm को हम 504 से डिवाइड करेंगे तो 480 बन जा से यह 20 पर पूरा complete डिवाइड हो गया है तो हमारा डिवाइजर के है 24 तो 24 के हमारा एसी अब अब देखे एसी हमारा 24 आ गया है तो size of longest के टाइल के हमारी 24 cm यह था हमारा क्यूशन नमर 9 नेक्स्ट क्यूशन देखे क्यूशन नमर 10 में देखे टू बाकेट्स केन होल्ड 272 लिटर और 425 लिटर रिस्पेक्टिवली देखे टू बाकेट्स में वाटर होल्ड किया हुआ है 272 लिटर और 425 लिटर अभी पूछ रहा है क्यूशन देखे लिए लिए कितनी कैपिसिटी में लाजेस्ट बाकेट के जूर पड़ेगे हमें तो यह था हम इन दोनों के निकाल देगे एस है कैसे निकालेंगे किश्च नमबर 10 में क्योश्ट नमबर 10 देखे तू बाकेट्स केन ओल्ड वोटर इस इकवल तो 272 लिटर 425 लिटर देखे दो बाकेट्स देवे हैं में वोटर कितना ओल किया हुआ है 272 लिटर और 425 लिटर देखे ऑपिसिटी ऑफ लाजेस्ट ब एक बाकेट में कितना पानी मतलब उसकी लार्जेस्ट होगी कैपिसिटी तो देखिए कैसे निकालेंगे 272 और 125 पर कहले लिए सब्सक्राइब 272 अब इन दोनों को माइनस करेंगे तो रिमेंटर किया है 153 को 272 से डिवाइड करेंगे chỉ1 19 को 193 से डिवाइड कर देखिए हमारा 34 तो 34 बजने के बाद 102 पर गया यह फ्रίν गया फ्राइड पर एप 2000 जाब क्या आगी 17 लीटर ये था हमारा question no.10 जो complete हो चुका है next question देखिए question no.11 देखिए 10 student of 3 section of a school sorry of a class have to stand in a row each row has equal number of student if there are 24, 36 and 60 student in 3 section find the maximum number of student in each row देखिए क्या दिया हुआ है थ्री सेक्शन है को students के देखिए इस फर्स सेक्शन में 24 स्टुडेंट सेगेंड सेक्शन में 36 स्टुडेंट और 66 स्टुडेंट है थ्री सेक्शन में थर्ड वाग सेक्शन में अब यह पूछ रहा है कि maximum number of student in each row एक row में कितने maximum number of student आ सकते हैं तो हम इन तिन नोगा क्या निकाल देगे SCF SCF निकाल के ही questions और देखिए कैसे question number 11 में देखिए देरा student in three section मतलब three section में कितने बच्चे हैं कितने स्टुडेंट है देखिए first section में 24 second section में 36 और third section में 60 तो हम 24 36 और 60 का क्या लिए लिए ऐसी है 24 को 36 से डिवाइड करेंगे तो हमारा answer क्या है 12 ये था हमारा question number 11 complete हो चुका आज हमने question number 5 से लखी question number 11 तक question solve की है exercise 3.5 की आज के लिए बस इतना ही next class में हम next exercise स्टार्ट करेंगे इस वीडियो को लाइक करें और जाद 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 शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू लुआ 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 लुआ